अस्सलाम वालेकुम dear viewers, welcome back to my channel. Ji viewers, इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे UK विजिटर वीज़ा से रिलेटेड। आजकल जैसे कि बहुत से लोग यूके का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं और इसी वजह से हमें क्यूरीज भी बहुत ज़्यादा हैं। तो दो बहुत कॉमन क्यूरीज हैं, मैं उसका आज आंसर करना चाहूँगा इस वीडियो में। द फर्स्ट इज़ के क्यूरी आती है कि हमने अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए हुए हैं, फ़ी पे कर दी हुई है, हमारे बायोमेट्रिक्स हो गए हुए हैं, बट वी आर वेटिंग, हमारा डिसीजन अभी तक नहीं आया, कब तक आएगा। तो इस पर अपडेट। और सेकंड जो कॉमन क्वेश्चन होता है कि जी अक्सर जो लोग खुद से वीज़ा अप्लाई कर रहे होते हैं तो वो अगर कोई डॉक्यूमेंट्स में मिस्टेक कर देते हैं, कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट नहीं लगाते या फॉर्म फिल करते हुए कोई मिस्टेक कर देते हैं और अब उन्होंने अप्लाई कर दिया हुआ है, उन्होंने फ़ी पे कर दी हुई है, उनके बायोमेट्रिक्स हो गए हुए हैं, नाउ व्हाट टू डू। तो इस वीडियो में व्यूवर्स मैं इन्हीं दो क्वेश्चंस का आंसर कर रहा हूँ। तो व्यूवर्स, वीडियो पे जाने से पहले जैसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि काइंडली आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि बहुत से लोगों तक एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन पहुंच रही हो, which is very important. So viewers, आते हैं आज की वीडियो पे इन दोनों क्यूरीज का आंसर करने के लिए। अब यूके ने जो है वो कॉन्टैक्ट अस, उनका एक लिंक है, उस पे जाके नॉमिनल फ़ी पे करके आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी जान सकते हैं और अगर कोई मिस्टेक हुई है तो उसको रेक्टिफाई भी कर सकते हैं, अगर कोई डॉक्यूमेंट भूल गए हैं तो वो भी लगा सकते हैं। ठीक है व्यूवर्स, तो आपको ये बताने के लिए आई वुड रिक्वेस्ट यू कि काइंडली आप ज़रा मेरी स्क्रीन पे आइए।
जी व्यूअर्स, तो दिस इज़ द लिंक, ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल रहा हूँ आपके लिए, आप इस पर क्लिक करके राइट अवे इस पेज पे आ सकते हैं। यहाँ पे contact UK visas and immigration for help, find contact details, ठीक है, इसमें where are you contacting UKVI from, so it's outside UK, you will click next. What do you need help with, अब आपको किस तरह की हेल्प चाहिए, यहाँ पे सारी कैटेगरीज दी हुई है। तो आज अभी हम स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं कि अगर आपने कोई मिस्टेक कर दी है अपने एप्लीकेशन में या आप अपना स्टेटस जानना चाह रहे हैं तो you will click something else. और इसके बाद what language do you want to use, in our case it's English. Help with your application, visa और अदर प्रॉब्लम्स। अब क्या क्या इश्यूज हो सकते हैं, आप क्यों उनको कांटेक्ट कर रहे होंगे। So these are can be the issues कि जिसकी वजह से आप उनको कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं सेकंड पे questions about the progress of your application. So जो लोग कह रहे हैं कि जी हमारा अभी तक हमने बायोमेट्रिक दे दी थे, डिसीजन नहीं आ रहा, तो आप यहाँ से प्रोग्रेस जान सकते हैं। Secondly here it is, made a mistake in your online application, आपने कोई मिस्टेक कर दी, अब you want to rectify it, तो आप इस वजह से भी इस सर्विस को यूज uh, कर सकते हैं। इसके जो चार्जेस हैं, these are the charges, 2.74 pounds.
और आप थ्रू फोन भी कांटेक्ट कर सकते हैं अथॉरिटीज़ को, ऑल दो वेटिंग टाइम कुछ ज़्यादा है और इसमें आपको जो चार्ज होगा that sixty nine pence per minute. तो आप मेक श्योर कि जब आप कॉल कर रहे हो यूके नंबर पे, इस नंबर पे, तो आपके पास इतने पैसे होने चाहिए। और I would rather prefer कि आप इस नंबर पे कॉल कर रहे हो, ठीक है, तो इसका वेटिंग टाइम कुछ कम है। सो व्यूअर्स, अब हम किस तरह से प्रोसेस कर सकते हैं, हम क्लिक करेंगे जी contact UK visas. Contact UK visa immigration from outside UK, you will click start, you will click general queries. General queries में व्यूअर्स ये एक छोटा सा फॉर्म है, आप इंग्लिश लैंग्वेज में करना चाह रहे हैं। गिवन नेम आपका से ए बी सी है और family name is X Y Z से, email address is A B C at Gmail dot com. Place where you are making or planning to make an application. So अगर आप पाकिस्तान से कर रहे हैं तो you will write Pakistan, uh, और अगर आप इस्लामाबाद से कर रहे हैं तो you will Islamabad. Is your inquiry about an existing application? So in this case it's yes. What your application reference number? तो व्यूअर्स जब आप ऑनलाइन अपना फॉर्म फिल कर रहे होंगे तो जो एप्लीकेशन आप फिल कर रहे होंगे वो जी डब्ल्यू एफ से स्टार्ट हो रहा होगा, तो आपने मेक श्योर कि वो नंबर यहाँ पे डाल रहे होंगे। Are you the applicant? अगर है तो यस, अगर आपको कोई रिप्रेजेंटेटिव है तो वो अपने लिखेंगे। टाइप ऑफ वीज़ा अप्लाइड, या स्टडी वीज़ा था या विजिटर वीज़ा था, तो आप यहाँ पे उसकी कैटेगरी मेंशन कर रहे होंगे। आपकी क्या नेशनैलिटी, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपने बायोमेट्रिक्स किस डेट को दिए थे, आपका पासपोर्ट नंबर क्या है, इमिग्रेशन हेल्थ सरचार्ज अगर आप स्टडी के लिए जाना चाह रहे हैं या आप वर्क परमिट पे जाना चाह रहे हैं तो फिर ये आपके लिए एप्लीकेबल होगा। अगर आप विजिट वीज़ा पे जाना चाह रहे हैं तो एप्लीकेबल नहीं है। आप अपना ईमेल दे दें एंड here it is कि सॉरी इंक्वायरी इंक्वायरी कर रहे हैं कि आप आ, अपना स्टेटस जानना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे पूछेंगे कि जी कि what is the status of my application as I have submitted on so and so date, so I I want to know how many more days would it take. इस तरह की कोई भी बात जो है वो आप इधर कर रहे होंगे, ठीक है। सेकेंडली अगर आपने कोई मिस्टेक कर दी है तो आप बता रहे हो कि एप्लीकेशन में I made a mistake कि ये वाला मेरे से एरर हो गया था, तो kindly rectify in your record. नीचे आप अपना स्टेटस डाल रहे होंगे, ठीक है, अपना पोस्टल कोड डाल रहे होंगे, अपना कंट्री डाल रहे होंगे। और यहाँ से व्यूअर्स आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो राइट अवे ये आपको ले जाएगा पेमेंट अमाउंट पे। उधर आप अपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स डालेंगे, आ, वो पेमेंट जो अभी मैंने पीछे आपको दिखाया तो वो पेमेंट चार्ज करेगा, आपको उसकी डिटेल दे देगा and now it it's just confirm. और फिर आपको जो है Most likely in a week or so आपको रिस्पॉन्स आ जाता है।
सो व्यूअर्स, इस तरह से आप अपने application के अपडेट्स भी जान सकते हैं और अगर आपने कोई मिस्टेक कर दी है या कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट अटैच नहीं किया था एट द फर्स्ट प्लेस, तो आप उसको भी अब रेक्टिफाई कर सकते हैं मिस्टेक को या एडिशनल डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हैं। सो व्यूअर्स, ये थी मेरी आज की video. I hope you would have like it. So viewers, till my next video, अल्लाह हाफिज़।